हेलो फ्रेंड, आज जो हम बात करने वाले हैं, आज हम बात करने वाले हैं मटेरियल हैंडलिंग सिस्टम में यूज़ होने वाले कन्वेयर सिस्टम के पुली के बारे में। और पुली कितने तरह की होती है, कितने टाइप की होती है और पुली को हम कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। तो बेसिकली आज हम basic of pulley, drive pulley and driven pulley के बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं आपको ये बताऊंगा कि ड्राइव पुली का पोजीशन क्या होता है और ड्रिवन पुली कहाँ कहाँ पे लगी रहती है, हमारे कन्वेयर सिस्टम के अंदर कितने ड्राइव पुली होते हैं, कितने ड्रिवन पुली होते हैं, वो मैं आज आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। और दूसरी चीज़ मैं अपने स्लाइड से आपको ये क्लियर करने वाला हूँ, स्लाइड में मैं आज आपको एक ड्राइंग दिखाने वाला हूँ जिस ड्राइंग के अंदर ये क्लियर करूँगा और आपको इस ये चीज़ क्लियर होगा कि वह हमारे एक पुली के अंदर, ड्राइव पुली के अंदर, ड्राइव पुली की ड्राइंग में बेसिक क्या क्या चीज़ मेंशन होती है, उनके कितने कंपोनेंट होते हैं, उसके मैकेनिकल कंपोनेंट कितने होते हैं और कितने कंपोनेंट मिल करके एक कंप्लीट पुली बनती है, और पुली के अंदर लैकिंग किस टाइप के होते हैं और पुली के अंदर जो है लैकिंग क्यों यूज़ करते हैं, ये बेसिक आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो प्लीज़, तो गाइस चलें आज हम मेरे स्लाइड पे, और स्लाइड से मैं आपको ये क्लियर करने वाला हूँ। पहले भी मैंने जो वीडियो बनाया है उसके अंदर ये चीज़ मेंशन किया है मैंने कि हमारा जो पर्पस है वो पर्पस क्या है कि हमारे टेक्निकल जो लोग हैं वो उस चीज़ को हमारे वीडियो के माध्यम से, हमारे वीडियो के ज़रिए वो अपने नॉलेज को और अपने स्किल को जो है कि इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने स्किल को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो आज मेरा बेसिकली पुली के बारे में जो मैं आपको एक इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ, तो बेसिकली आप मेरे स्लाइड में देख सकते हैं मैंने मेंशन किया है pulley, a conveyor pulley is a mechanical device used to change the direction of the belt in a conveyor system to drive the belt and to the tension the belt. देखिए यहाँ से क्लियर मेंशन है इसके एक डेफिनेशन से कि पुली जो है वो एक मैकेनिकल डिवाइस है जो यूज़ होता है कन्वेयर सिस्टम में। क्यों होता है यूज़? एक Conveyor Belt के डायरेक्शन को चेंज करने के लिए, दूसरा बेल्ट के अंदर टेंशन देने के लिए। सिंपली that means कि अगर हमको अपने Conveyor Belt को प्रॉपर वे में ऑपरेट करना है तो हमारे पास पुली का होना बहुत ज़रूरी है। विदाउट पुली कन्वेयर इनकम्प्लीट है। इसलिए देखिए मैंने नीचे मेंशन किया है, आप मेरे स्लाइड में देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे जो मेंशन किया है वो ये है कि इस pulley are made of several component. Pulley के अंदर कुछ कंपोनेंट होते हैं जो मैं आपको अपने ड्राइंग से भी मेंशन करूँगा, क्लियर करूँगा, और हमारे कुछ इमेजेस हैं जिससे मैं आपको क्लियर करूँगा। लेकिन आप ये समझ सकते हैं उसके बेसिक जो कंपोनेंट होते हैं पुली के, वो शेल होते हैं, उसके शेल होते हैं, एंड डिस्क होते हैं, हब लगा होता है शाफ्ट को माउंट करने के लिए, और शाफ्ट होता है, और शाफ्ट के बाद लॉकिंग असेंबली होती है। ये बेसिकली चार से पांच चीज़ें हैं, shell, end disc, hub, shaft and locking असेंबली जो मिल करके पूरा कंप्लीट एक पुली बनता है। आप मेरे नेक्स्ट स्लाइड में देख सकते हैं, जो मैं पहले भी बात किया हूँ, टेक्निकल पर्सन के लिए मैं ये चाहता हूँ, मेरा ये गोल है कि टेक्निकल पर्सन के नॉलेज स्किल के अंदर इम्प्रूवमेंट आए, इसलिए मैं इसके अंदर ड्राइंग भी मेंशन किया हूँ। आप ये देख सकते हैं ड्राइव पुली की ड्राइंग का एक छोटा सा हिस्सा मैंने मेंशन किया है। जो हमारे इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं, जो टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं, उनके लिए ये फ़ायदा बेसिक चीज़ क्लियर होगा। ये हमारा एक देखिए ड्राइव और head pulley. Actually maximum time क्या होता है कि जो हेड पोर्शन होता है कन्वेयर का, मैक्सिमम टाइम 90 परसेंट हमारे कन्वेयर के अंदर हेड पोजीशन में ड्राइव का यूज़ किया जाता है और जिस पुली के अंदर ड्राइव असेंबल होता है उसको हम कहते हैं ड्राइव पुली। मैक्सिमम टाइम जो आप किसी भी प्लांट के अंदर देखेंगे तो हेड के पास सबसे ज़्यादा एक्चुअली क्या होता है, बैक साइड से हम कोई भी चीज़ को कैरी करते हैं, किसी भी मटेरियल को कैरी करते हैं, हेड साइड के अंदर से हेड साइड के पोर्शन से उसके ऊपर फोर्स लगता है, इसलिए ड्राइव वहाँ लगा रहता है। तो मैक्सिमम टाइम 95 परसेंट हमारा हेड पुली को ही ड्राइव पुली हम लोग मेंशन करते हैं और ड्राइव हेड पुली में ही इंस्टॉल करते हैं, इसलिए हम ड्राइव पुली और हेड पुली यहाँ पे मेंशन किया है। आप देख सकते हैं ड्राइव पुली के अंदर क्या चीज़ होता है। ये हमारा एल जो आप देख रहे हैं, ये हमारे पुली की डायमेंशन है। ये हमारा ओवरऑल पुली जिसको हम शेल बोला था, ये पूरा हमारा शेल एल होता है। बी जो होता है वो शेल के अंदर का पार्ट होता है जो ओवरऑल हमारे एंड डिस्क से कवर होता है। और आप ये देख सकते हैं कि ये शार्प डाया है, स्मॉल डी, यहाँ पे आप देख सकते हैं डाई डी, यहाँ पे प्लम्बर ब्लॉक लगे हुए हैं, ये दोनों प्लम्बर ब्लॉक, यहाँ पे कीवे लगा हुआ है। ये पोर्शन ये मेंशन करता है यहाँ के जो शाफ्ट होते हैं, ये शाफ्ट इस बेयरिंग से, इस बेयरिंग के एंड से देखिए यहाँ पे इतनी एक्सटेंड हुआ हुआ है, एल थ्री एक्सटेंड हुआ हुआ है। इसका मतलब है कि इसके अंदर हमारे ड्राइव मेंशन होने वाले हैं, यहाँ पे ड्राइव इंस्टॉल होने वाला है, इसलिए हम हेड पुली को और ड्राइव पुली को एक्सटेंड करते हैं एल थ्री तक। और ये centre to centre, bearing centre to bearing centre distance को एच कहते हैं और बेयरिंग सेंटर डिस्टेंस को इस स्टेप ग्रुप तक एच कहते हैं। और सेंटर बेयरिंग से एंड ऑफ the shaft को, नॉन ड्राइव एंड को हम यहाँ पर आर से कंसिडर करते हैं। That means यहाँ पे देखिए के जो है वो centre bearing to centre bearing है, एच जो है वो ड्राइव साइड का centre bearing to step groove तक का शाफ्ट का लेंथ है, और स्टेप ग्रूव से ड्राइव के एंड जो जाके ड्राइव में हमारे फिक्स होगा, या तो कपलिंग में फिक्स होगा या तो गियर बॉक्स में फिक्स होगा, तो इसको हम एल थ्री कहते हैं। और tilt pulley, snub pulley, bend pulley, take up pulley, ये जो मैंने मेंशन किया है यहाँ पर, ये नॉन ड्राइव पुली है। That means ये ड्राइव पुली है और ये नॉन ड्राइव पुली है। ड्राइव पुली हेड साइड में होता है, इसलिए हेड पुली को ड्राइव पुली बोलते हैं, और tilt pulley, snub pulley, bend pulley, take up pulley को हम नॉन ड्राइव पुली भी कहते हैं। इसके अंदर मैंने मेंशन किया है, देखिए ये सिंपल है, यहाँ पे कोई भी एक्सटेंड नहीं है, यहाँ पे ओनली एल बी के है और ये आर है।
अब मैं आपको लेके चलता हूँ नेक्स्ट स्लाइड के अंदर, जिस स्लाइड में ये मैं आपको मेंशन करूँगा कि इसके अंदर कैसा होता है जो मैंने आपको बताया। ये देखिए, ये एंड डिस्क का पार्ट है, ये इसका हब है, ये लॉकिंग एलिमेंट है जहाँ पे हम शाफ्ट को लॉक करते हैं। यहाँ पे बेयरिंग असेंबली है, ये शाफ्ट है, ये शेल है, ये जो थ्रू आउट आप जो सिलेंड्रिकल पार्ट है ये शेल है, और इसके ऊपर हम एक टेंशन, एक कॉन्टैक्ट सरफेस को क्रिएट करने के लिए हम लैगिंग का यूज़ करते हैं, जो मैं आपको आने वाले वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा सिंपली कि लैगिंग क्यों यूज़ करते हैं और लैगिंग का रीज़न क्या होता है। तो मैं ये आपको देखिए all component of the pulley आपको मेंशन किया है। यहाँ देखिए लैगिंग की बेसिकली मैंने आपको ये मेंशन किया है, यहाँ पे डायमंड लैगिंग और सेरेमिक लैगिंग की पुली इस तरह की दिखती है और प्लेन लैगिंग जो होता है वो इस तरह का होता है। मैक्सिमम टाइम डायमंड लैगिंग और सेरेमिक लैगिंग को हम यूज़ करते हैं ड्राइव पुली में, Head Pulley में, और ये प्लेन लैगिंग मेरा यूज़ होता है टेकअप पुली, बेंड पुली और टेल पुली के एरिया में। तो मेरे दोस्तों और मेरे व्यूवर जो है ये मैं आपको क्लियर किया हूँ बेसिक ऑफ पुली। और किसी भी तरह के आपको और भी जानकारी चाहिए या किसी भी तरह का आप, आपको किसी तरह का कोई डाउट है, किसी तरह की और भी कन्वेयर से जुड़ी हुई चीज़ के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे आप कमेंट करें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे और भी जो पुराने वीडियो डाले हुए उनको आप देखें।